हे दोस्तों, हम आ चुके हैं देखिए vikas ecotech के शेयर पर और इसका आज रिजल्ट आया है उन्नीस तारीख, आप देख सकते हैं। अभी अभी थोड़ी देर पहले ही ये रिजल्ट आया है। कैसे नंबर रहे ये देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ से इसे सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो देख लेते हैं कैसा रिजल्ट रहा। ये आप देखेंगे कि साढ़े छः बजे ये रिजल्ट घोषित किए गए हैं, पाँच बीस पर ये मीटिंग हुई थी। देखिए अभी सीधे हम रिजल्ट पर आ चुके हैं और देखेंगे कि इस बार के हैं तीस सितंबर के और ये नंबर्स हैं जून के 2022 के ही और ये वाले हैं सितंबर 2021 के। तो यहाँ देखेंगे ये जो है सब लाख में दिए हुए हैं। तो देखते हैं, देखिए तेरह हज़ार चार सौ तिरानवे लाख यानी कि एक सौ चौंतीस करोड़ रुपए ये हो गए। एक सौ चौंतीस करोड़ का जो है इसने टोटल इनकम की है, जो कि पिछले बार की थी 89 करोड़ की और सेम क्वार्टर में पिछले साल की थी ये पिछहत्तर करोड़ की। तो पिछहत्तर करोड़ से एक सौ चौंतीस करोड़ सीधे डबल लगभग हो चुका है। लास्ट में हम समरी भी आपको दिखाएंगे कितना कितना ये हुआ है। और अगर एक्सपेंसेस देखें तो लगभग लगभग ये भी सत्तासी करोड़ से एक सौ इकतीस करोड़ हुए हैं और पिछले साल चौहत्तर करोड़ था, तो ये लगभग डबल हो गया है यहाँ से भी पिछले साल सितंबर के 2021 के क्वार्टर से। प्रॉफिट और लॉस देखते हैं तो देखेंगे, देखिए जो ये है हमारा प्रॉफिट और लॉस लगभग लगभग दुगने से भी ज़्यादा, एक सौ उनसठ था पिछली बार और तीन सौ सड़सठ है इस बार, और यही था छियासी सेम क्वार्टर में। और देखिए ये जो है शेयर vikas ecotech सेम इसी की तरह चलता है लगभग Vikas Lifecare. तो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ऐसा ही जो रिजल्ट है उसका भी आएगा। ईपीएस देख लेते हैं लास्ट में। देखिए ईपीएस है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव का, जो पिछली बार था ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू और सेम क्वार्टर में 2021 में था ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन का। तो बहुत ही शानदार रिजल्ट ये मेरे को दिखाई देते हैं। लास्ट में देख लेते हैं देखिए समरी इसकी। देखिए समरी जो निकल कर आती है वो ये है कि रिवेन्यू जो है हमारा 135 करोड़ का लगभग इसने जनरेट किया है। क्वार्टर टू क्वार्टर देखेंगे तो ये बावन परसेंट इसमें जंप देखने को मिली है और ईयर टू ईयर देखते हैं तो 80 परसेंट की रेवेन्यू में जंप देखने मिली है। प्रॉफिट हमारा हुआ है तीन करोड़ चौवन लाख का और ये क्वार्टर टू क्वार्टर ऑन क्वार्टर है एक सौ बयालीस परसेंट अप और ईयर टू ईयर चार सौ पैंतालीस परसेंट अप है। तो दोस्तों आने वाले समय में कंपनी के टारगेट बहुत अच्छे होने वाले हैं। आपको चार पाँच सालों में ये जो है बीस से पच्चीस गुना होते हुए भी कंपनी दिखाई दे सकती है। मतलब सौ से एक सौ दस, एक सौ बीस रुपये तक के टारगेट ये पाँच से छः सालों में अगले दिखा सकता है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।